Good morning class fourth. बच्चों, सब्जेक्ट है आपका science. So please open your science book और इसमें हम पढ़ रहे थे lesson number one, living things, plants and animals, page number one. ठीक है, इसमें आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर टेन। आप भी अपनी बुक ओपन करिए और पेज नंबर टेन ओपन करके देखिए। हम पढ़ने जा रहे हैं आज adaptation according to food habits. Adaptation, किसी जगह को अडेप्ट करना, अपनाना, किसी जगह को अपना लेना, किसके अकॉर्डिंग? फूड हैबिट के अकॉर्डिंग। हम क्या खाते हैं? हम ग्रीन ग्रास खाते हैं, हम फ्लैश खाते हैं, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग क्या होते हैं, एनिमल हो चाहे ह्यूमन बीइंग हो, क्या कर लेते हैं, अडप्ट कर लेते हैं किसी जगह पे रहने का, किसी जगह पे रहने को अपना लेते हैं फूड हैबिट के अकॉर्डिंग। तो देख लेते हैं इसको। Animals eat plants and other animals. जो जानवर होते हैं वो Plants भी खाते हैं और animals भी खाते हैं वो। They can be divided into four groups. इनको हम चार भाग में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। डिवाइड मतलब बांटना। According to the type of food they eat, four types में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं इन animals को, उनकी फूड हैबिट के अकॉर्डिंग वो क्या खाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इसमें देखते हैं, फर्स्ट है इसमें plant eating animals. Plant eating animals जो Plants खाते हैं, वो जानवर जो केवल क्या खाते हैं, Plants खाते हैं, पौधे खाते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं, हर्बीवोरस। हर्ब से बना है, हर्ब घास, तो केवल घास खाने वाले या Plants खाने वाले जानवरों को हम बोलते हैं हर्बीवोरस animals, ठीक है। तो देखिए, animals like cow comma goat comma buffalo comma sheep and giraffe eat plants. देखिए आपके जो जानवर है, काउ है, गाय, बकरी, भैंस, शीप, जिराफ, ये क्या खाते हैं, ये केवल Plants खाते हैं। They are called plant eating animals और herbivorous. Cow, goat, buffalo, sheep, giraffe, इनको हम बोलते हैं प्लांट ईटिंग animals या फिर हर्बीवोरस। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये केवल क्या खाते हैं, ये केवल Plants खाते हैं, पौधे खाते हैं, घास खाते हैं। They have sharp cutting teeth and strong grinding grinding teeth. इनके दांत कैसे होते हैं, शार्प होते हैं, नुकीले होते हैं और तेज़ होते हैं। ग्राइंड करना, किसी चीज़ को चबाना, चबा चबा के खाने वाले जो दांत होते हैं इनके बहुत मजबूत होते हैं और बहुत शार्प होते हैं, नुकीले होते हैं।
सेकंड देखिए, फ्लैश ईटिंग animals. फ्लैश मतलब मांस, दूसरे जानवर का मांस खाने वाले जानवर क्या कहलाते हैं? कार्निवोरस। दूसरे जानवर का मांस खाने वाले मांसाहारी, मांसाहारी जानवर क्या कहलाते हैं? कार्निवोरस, जो अदर एनिमल का क्या करते हैं? फ्लैश खाते हैं। तो देखिए, animals like lion comma tiger comma fox and dog eat the flesh of other animals. जैसे कि हमारे जानवर हो गए लॉयन, टाइगर, फॉक्स और डॉग, ये क्या खाते हैं? फ्लैश खाते हैं किसी और जानवर का। They are called flesh eating animals और कार्निवोरस। इनको हम कहते हैं फ्लैश ईटिंग, मांस खाने वाले जानवर, और ये कहलाते हैं carnivorous. They have well developed tearing teeth. इनके कैसे दांत होते हैं? टियरिंग टीथ मतलब फाड़ने वाले, किसी चीज़ को टेयर करना, जैसे मांस को आ, फाड़ के खाते हैं, जैसे जानवर चीर चीर के खाना, तो उसको बोलते हैं टियरिंग टीथ होते हैं इनके। Birds like eagle and vulture have sharp beaks and claws to catch and tear flesh. हम बर्ड्स की बात करें, चिड़िया की बात करें तो ईगल हो गया आपका और वल्चर हो गया। इनकी बीक कैसी होती है? बीक मतलब चोंच बहुत शार्प होती है। एंड क्लॉज, क्लॉज कैसे होते हैं? क्लॉज मतलब पंजे, to catch and tear flesh. पंजों से क्या करते हैं ये? अपने शिकार को कैच करते हैं, पकड़ते हैं एंड टेयर फ्लैश, और उनका जो मांस होता है उसको फाड़ते हैं। They are also called scavengers because they eat garbage and dead animals carcasses. इनको हम और भी क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं स्केवेंजर्स, क्योंकि ये क्या खाते हैं? गार्बेज भी खाते हैं और डेड animals को खाते हैं, मरे हुए जानवर को खाते हैं और गार्बेज खाते हैं, इसीलिए हम इनको कहते हैं स्केवेंजर्स। थर्ड है animals eating plants and other animals. वो जानवर जो प्लांट भी खाते हैं और अदर animals का मांस खाते हैं वो कहलाते हैं ओमनीवोरस। वो मांस भी खाते हैं और Plants भी खाते हैं तो वो कहलाते हैं ओमनीवोरस। तो इसमें देख लीजिए, animals like bear comma crow and cockroach eat both plants and flesh of other animals. अगर हम बात करें बेयर भालू, क्रो कौवा and cockroach eat both plants and flesh of other animals. तो अगर हम बात करते हैं भालू की, क्रो कौवे की और कॉकरोच की, तो कॉकरोच भालू और जो भालू और क्रो है, कौवा है, वो केवल Plants नहीं खाता है बल्कि वो फ्लैश भी खाता है। तो Plants भी खाता है और फ्लैश भी खाता है। They are called omnivorous. तो Plants और अदर एनिमल का फ्लैश खाने वाले जो जानवर होते हैं वो क्या कहलाते हैं? Omnivorous. Do you know man is also an omnivore. आपको पता है जो हम इंसान हैं, ह्यूमन बीइंग हैं, वो भी क्या है? ओमनीवोर है। क्यों है? क्योंकि हम Plants भी खाते हैं, सब्जियां भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, मांसाहारी भी हैं हम लोग, तो इसीलिए हम भी ओमनीवोर में ही आते हैं। He eats plants and flesh of other animals like, किस किस का मांस खाते हैं ह्यूमन बींग्स? खाते हैं फिश, मछली, गोट, बकरी एंड चिकन, ईटीसी मतलब एटसेट्रा। फोर्थ नंबर आता है पैरासाइट्स। पैरासाइट्स क्या होते हैं देखिए, there are certain type of small animals that live on और inside the bodies of other animals. Parasite क्या होते हैं? पैरासाइट वो होते हैं, there are certain type of small animals, छोटे छोटे और भी एक ऐसे जानवर होते हैं जो कहाँ रहते हैं, लिव ऑन और inside the bodies of other animals. Other animals की बॉडीज़ में या तो अंदर रहते हैं या फिर बाहर रहते हैं। ऑन और इनसाइड कहाँ रहते हैं? अदर एनिमल की बॉडी में ये रहते हैं। They are called parasites, ये कहलाते हैं पैरासाइट्स। मॉस्किटोज, जैसे कि मॉस्किटो हो गया, लीच, लीच हो गया, बग हो गया एंड हुक वॉर्म हो गया, तो ये क्या है? पैरासाइट है। मॉस्किटो, लीच, बग, ये सब क्या है? पैरासाइट्स हैं। They may have suckers और sucking tubes to suck food from other bodies. तो इनके अंदर कुछ ऐसे क्या होते हैं, सकर्स होते हैं, सकिंग ट्यूब्स होती हैं, जिससे ये अदर एनिमल से क्या निकालते हैं, फूड लेते हैं उससे और उसको खाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Page number 11, what makes animals to adapt. Animals को वो क्या चीज़ है जो अडेप्ट करवाती है? तो देखिए, how do the animals adapt to their surroundings. Animal किस तरह से अपनी सराउंडिंग को अडेप्ट करते हैं, कैसे करते हैं? Why do different animals adapt to different type of surrounding. क्यों अलग-अलग प्रकार के जानवर जो है अलग-अलग सराउंडिंग्स को क्या करते हैं, अडेप्ट करते हैं। These are some questions which come to our mind. ऐसे ही कुछ क्वेश्चन हैं जो हमारे दिमाग में आते हैं। Let us learn about some common animals. तो अब हम कुछ कॉमन जानवर्स के बारे में, सा-, सामान्य से जानवरों के बारे में हम, हम क्या करेंगे, इसमें बात करेंगे। तो पेज नंबर 11 देखिए, the body structure of animals are adapted to their surroundings. The body structure of animals are adapted to their surroundings. तो देखिए बॉडी स्ट्रक्चर भी क्या होता है, सराउंडिंग के अकॉर्डिंग ही होता है। तो देखिए, the skin of animals act as a protecting organ. जो animals की स्किन होती है वो क्या होती है, प्रोटेक्टिंग ऑर्गन की तरह काम करती है। The skin of animals help them to protect from various climate conditions. तो, अ, जो स्किन होती है animals की, वो animals को प्रोटेक्ट करती है, बचाती है अलग-अलग प्रकार के क्लाइमेट से। ठीक है, it also protects the loss of too much water from the body and this protects from dryness. ये बचाती है किस चीज़ से, Loss of too much water, पानी की जो कमी होती है बॉडी में उससे भी बचाती है। And this protects from dryness, dryness से बचाती है। animals लाइक पोलर बियर, अगर हम बात करें पोलर बियर की, याक की, सिल्वर फॉक्स की, हिमालयन रैबिट की, that live in cold regions, वो लोग कोल्ड रीजन्स में रहते हैं। Usually have thick furs on their skin, क्योंकि ये ठंडी जगह पे रहने वाले कुछ जानवर हैं, इनकी बॉडी में कैसे फर होते हैं, बहुत ज़्यादा मोटी, मोटे बाल होते हैं, मोटे फर वाली स्किन इनकी होती है। They also have a layer of fat under their skin, इनकी जो इस फर के अंदर होता है वो बहुत मोटा एक फैट स्किन होती है, मोटी स्किन होती है, मोटा चमड़ी होती है इनकी। The fur and fat keeps their body warm, जो इनके बाल होते हैं मोटे मोटे घने, जो इनकी स्किन होती है, फर होते हैं और मोटी बॉडी इनकी क्या करती है, ठंड से इनको बचाती है, गर्माहट देती है। Animals living in desert like camel, जैसे कि हम सब जानते हैं जो कैमल है वो शिप ऑफ the desert है और डेजर्ट में बहुत गर्म होता है। तो जो कैमल है उसकी थिक और लेस हेयरी स्किन जो होती है, इसकी बॉडी में जो बाल हैं वो बहुत कम होते हैं ताकि ये रेगिस्तान की जलती हुई गर्मी से अपने आप को बचा के रख सके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Some animals like lizard, snake and birds have scales or feathers their skin. Animal की बात करें अगर हम, जैसे लिजार्ड, छिपकली, सांप और चिड़िया की बात करें तो इनके जो फैदर होते हैं वो क्या करते हैं, इनको सूखे से बचाते हैं, स्किन फ्रॉम ड्राइंग, वो सूखे, इनकी स्किन में सूखापन आने से उसको प्रोटेक्ट करते हैं। कलर प्रोटेक्शन देखते हैं। Some animals protect themselves from their enemies by changing the color of their skin into the color of their surrounding. कुछ ऐसे जानवर हैं जिनको एक प्रकृति ने एक ऐसा गुण दिया है कि वो अपने आप को अपने दुश्मनों से बचाते हैं अपनी सराउंडिंग में। अगर उनको लगता है कि उनके, उनको कुछ हार्म पहुंचाने वाले कोई चीज़ वहाँ पर है तो वो क्या कर देते हैं, वो अपने सराउंडिंग के अकॉर्डिंग अपना कलर चेंज करते हैं। जैसे कि their colour helps them in hiding from the enemies, तो उनका जो कलर चेंजिंग वाली जो क्वालिटी है वो उनको एनिमीज से बचाती है। तो अगर हम बात करें zebra comma tigers and leopards have a stripe or spot on their bodies which make them to merge or mix with their surrounding. तो जेब्रा है, टाइगर है, लेपर्ड है, ये अपनी सराउंडिंग के अकॉर्डिंग ही अपने इनका कलर होता है। Polar bear and fox are white. Polar bear और फॉक्स कैसे होते हैं, वाइट होते हैं। They can not be easily seen in the snow. तो बर्फ़ भी सफ़ेद होती है और पोलर बियर और फॉक्स का कलर भी वाइट होता है, इसलिए अपने आप को ईजीली बर्फ़ में हाइड कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। The insect like stick insect resembles in shape and colour to a twig. The leaf insect looks like leaf. तो जो लीफ इंसेक्ट होता है इसका कलर भी कैसा होता है, पत्ती की तरह होता है। तो अगर कोई इसको हार्म पहुंचाना चाहता है तो इजीली इसको फाइंड आउट नहीं कर सकता है, क्योंकि इसका कलर भी ग्रीन होता है और ये पत्ती पे रहता है और पत्ती का कलर भी ग्रीन होता है। ठीक है।
नेक्स्ट है hibernation. In winter when the weather is too cold and there is scarcity of food, जब सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंड होती है और खाने की क्या होती है, कमी होती है। Some animals go in caves और underground burrows and sleep for a long time. तो कुछ ऐसे जानवर होते हैं जो केव गुफाओं के अंदर चले जाते हैं और या बोरो के अंदर जो छेद होते हैं ज़मीन में किए हुए हैं उनके अंदर चले जाते हैं और एक लंबी स्लीप में चले जाते हैं, गहरी नींद में सो जाते हैं। This process of sleeping is called hibernation. और ये गहरी निद्रा में सोने की जो प्रोसेस है वो क्या कहलाती है, hibernation. During this period the hibernating animals use the store food. और ऐसी कंडीशन में ये जो हाइबरनेटिंग animals होते हैं अपना स्टोर फूड यूज़ करते हैं। कुछ खाना जो होता है वो स्टोर किया जाता है इनका, तो उसको ही ये क्या करते हैं, खाने के लिए यूज़ करते हैं। Usually fats in their bodies, इनकी बॉडी में कुछ फैट होता है। The common animals that hibernate are, कौन कौन से हैं हाइबरनेटिंग animals? तो फ्रॉग हो गया आपका, मेंढक, इंसेक्ट्स हो गए, छोटे छोटे कीड़े हो गए, स्नेल हो गए एंड एंड फ्यू रेप्टाइल्स, और कुछ रेंगने वाले जानवर हो गए। ठीक है, तो ये लेसन आपका हो गया है कंप्लीट। आपका काम है इसको एक बार दोबारा से रिवाइज करना, रीड करना और समझना। और इसमें मैं आपको एक छोटा सा काम भी दे रही हूँ, रिटन वर्क, वो है आपका थिंग्स टू रिमेंबर। आपने थिंग्स टू रिमेंबर करना है और इसमें आपने करने हैं टेरेस्ट्रियल Plants आपने लिखने हैं, ठीक है, एक्वेटिक Plants आपने लिखने हैं, सम अनयूजुअल Plants आप लिखेंगे और the common type of animals are, ये आपने कॉपी में करना है। ठीक है, तो इसको पहले आप रिवाइज कर लीजिए एक बार लेसन को और उसके बाद थिंग्स टू रिमेंबर आप आराम आराम से अपनी कॉपी में अच्छी राइटिंग में नोट करिए।